Hi everyone, exam medicine channel में आप सभी का स्वागत है। हम यहाँ पे जीके के पार्ट थर्टीन को देखेंगे और ये आपका जो कल एग्ज़ाम है उसके लिए ये आखिरी वीडियो प्रोवाइड की जा रही है जीके की। आप सभी लोग इस वीडियो को भी टाइम हो तो इसको अच्छे से पढ़िएगा और कल आप लोग जब एग्ज़ाम दे के आएँगे तो बताइएगा कि कैसे रहे आप लोगों के एग्ज़ाम। फिर अगला स्टेप क्या है एग्ज़ाम का, किस पोस्ट के लिए क्या है, वो सारी डिस्कशन की जाएगी। चलिए देखिए, पहला हम देखेंगे कला एवं संस्कृति से और थोड़ी सी पॉलिटी के प्रश्नों को देखा जाएगा। देखिए, पहला है हमारा भरतनाट्यम, तमिलनाडु का प्रमुख शास्त्रीय नृत्य है जिसे कर्नाटक संगीत के माध्यम से एक व्यक्ति प्रस्तुत करता है। नेक्स्ट है आपका भरतनाट्यम के तीन प्रमुख घराने कौन से हैं? तो तंजौर, का, कांचीपुरम एवं मंडनलूर है। ठीक है, नेक्स्ट है ई कृष्ण अय्यर तथा यामिनी कृष्णमूर्ति भरतनाट्यम के प्रमुख कलाकार हैं। कथकली केरल का प्रमुख शास्त्रीय नृत्य है। कथकली की इनकी गीतों की भाषा मलयालम है। देखिए, कथक अलग होता है, कथकली अलग है। उत्तर प्रदेश का या उत्तर भारत का पूछे तो कथक है, लेकिन कथकली केरल का है, याद रखेंगे। नेक्स्ट है आपका कि उन्नीस सौ अड़सठ में हिंदी गीतों का पहली बार कथकली प्रदर्शन या प्रस्तुत किया गया था। ठीक है, हिंदी गीतों पर मल, में कथकली का पहले सबसे पहली बार प्रदर्शन कब हुआ था? तो 1968 में हुआ था। कथकली मंच पर काले वस्त्र का प्रयोग किया जाता है। देखिए नीचे आ गया है आपका कि कथक उत्तर भारत का प्रमुख शास्त्रीय नृत्य है। कुचिपुड़ी आंध्र प्रदेश का शास्त्रीय नृत्य है। नेक्स्ट है आपका वल्लत्तोल नारायण मेमन मेनन और आनंद शिवरामन माधवन कृष्ण कुट्टी कथकली के प्रमुख कलाकार हैं। ये जो आपने नाम देखे ये कथकली के प्रमुख कलाकारों में से एक है। नेक्स्ट है ओडिसी। ओडिशा में प्रचलित नृत्य कला की प्राचीन शैली है। ओडिसी नृत्य पूर्णतः आराधना का नृत्य है। सोनल मानसिंह, केलुचरण महापात्र तथा कालीचरण पटनायक ओडिशा नृत्य के प्रमुख कलाकार हैं। नेक्स्ट है आपका भारतीय शास्त्रीय नृत्य में नौ रस है। मोहिनी अट्टम नृत्य का संबंध केरल से है। यक्षगान कर्नाटक का प्रमुख लोक नृत्य है, याद रखिएगा ये भी इम्पोर्टेंट है। यक्षगान कहाँ का है? कर्नाटक का। यक्षगान यक्षगान में नृत्य और गान का संगम होता है। जात्रा पश्चिम बंगाल का लोक नाट्य है। हरिप्रसाद चौरसिया बांसुरी वादक हैं। नेक्स्ट है शिव कुमार शर्मा का संबंध संतूर से है। अजंता तथा एलोरा की गुफा औरंगाबाद महाराष्ट्र में है। नागर शैली या स्थापत्य शैली का प्रसार हिमालय से लेकर विंध्य पर्वतमाला तक है। नेक्स्ट है मुक्तेश्वर मंदिर जो कि उड़ीसा में है।
लिंगराज मंदिर जो भुवनेश्वर उड़ीसा में है, खजुराहो का मंदिर मध्य प्रदेश में है, नागर शैली का उदाहरण है, ठीक है। जो आपने अभी देखा कि मुक्तेश्वर मंदिर, लिंगराज मंदिर, खजुराहो का मंदिर, ये सब किसमें बना है? तो नागर शैली में बना है। नेक्स्ट है, नागर वास्तुकला शैली सही रूप में गुप्त काल में प्रकट हुई थी। कांचीपुरम तथा एलोरा का कैलाश मंदिर और तंजौर का बृहदेश्वर मंदिर द्रविड़ शैली का उत्कृष्ट उदाहरण है। याद रखेंगे कि जो कांचीपुरम का है और एलोरा का कैलाश मंदिर और तंजौर का बृहदेश्वर मंदिर जो है, ये द्रविड़ शैली में है। नेक्स्ट है, नागर एवं द्रविड़ शैली के मिश्रित रूप बेसर शैली कहलाते हैं। नेक्स्ट है आपका कुक्कानूर का कालेश्वर मंदिर और लक्कुड़ी का जैन मंदिर वेसर शैली के उदाहरण हैं। सल्तनत कालीन वास्तुकला का भव्य नमूना दिल्ली स्थित कुतुब मीनार में है। कला की गांधार शैली का विकास कुषाण के समय में हुआ था। ये आपके कुछ सांस्कृतिक से रहे हैं कुछ प्रश्न, इनको देखिएगा। अब हम चलते हैं, कुछ आपको पॉलिटी के प्रश्न को दिया जाता है, उसको भी देखिएगा। देखिए, पहला प्रश्न है आपका, संविधान सभा का गठन किया गया था, कब किया गया था? तो कैबिनेट मिशन कब आई थी? तो 1946 में आई थी, तो कैबिनेट मिशन की सिफारिश पर किया गया था। भारतीय संविधान के निर्माण में कितना समय लगा था? दो वर्ष ग्यारह माह अट्ठारह दिन का समय लगा था। नेक्स्ट है आपका, पाकिस्तान के लिए पृथक संविधान सभा गठित की गई थी 26 जुलाई उन्नीस को। शुरू में संविधान सभा में सदस्यों की संख्या कितनी थी? 389 थी। देश के विभाजन के बाद संविधान सभा में सदस्य कितने रह गए थे? 299। स्वतंत्रता के पश्चात देश में रियासतें कितनी थी? 542। नेक्स्ट है, भारतीय संविधान की प्रकृति क्या है? तो एकात्मक और संघात्मक है। मोस्ट इंपॉर्टेंट है, याद रखेंगे, एकात्मक एवं संघात्मक है। नेक्स्ट, संविधान सभा में किस रियासत के प्रतिनिधियों ने भाग नहीं लिया था? तो हैदराबाद के। संविधान सभा की प्रथम बैठक कब हुई थी और किसने की थी? तो 9 दिसंबर 1946 की को हुई थी और इसकी अध्यक्षता किए थे सच्चिदानंद सिन्हा ने किया था। ये अस्थायी सदस्य थे। नेक्स्ट है, संविधान सभा के अस्थायी सदस्य अभी मैंने आपको बताया ही है, डॉक्टर सच्चिदानंद सिन्हा थे। भारत के संविधान निर्मात्री सभा में संवैधानिक सलाहकार कौन थे? तो वी एन राव थे। डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद संविधान सभा के स्थायी अध्यक्ष कब चुने गए? तो 11 दिसंबर 1946 को। नेक्स्ट है, संविधान सभा का प्रारूप किसने तैयार किया था? तो वी एन राव द्वारा किया गया था। प्रारूप समिति 29 अगस्त उन्नीस सौ सैंतालीस को गठित हुई थी। तो प्रारूप समिति के अध्यक्ष कौन थे? तो याद रखेंगे भीमराव अंबेडकर। प्रथम कानून मंत्री कौन थे? तो भीमराव अंबेडकर थे। झंडा समिति के अध्यक्ष कौन थे? तो जे बी कृपलानी थे। बी आर अंबेडकर ने संविधान की आत्मा किसे कहा है? संवैधानिक उपचारों के अधिकार को कहा है। संविधान की कुंजी कहा जाता है तो प्रस्तावना को। संविधान की प्रस्तावना में धर्म धर्मनिरपेक्ष समाजवादी शब्द कब जोड़ा गया था? तो बयालीसवें संविधान संशोधन उन्नीस सौ छिहत्तर द्वारा जोड़ा गया है। संविधान के प्रारूप पर बहस कितने दिन चली थी? तो 114 दिन। भारतीय संविधान को अंगीकार किया गया था 26 नवंबर उन्नीस सौ उनचास को। पूरा अंगीकार कब हो गया था? तो 26 जनवरी 26 नवंबर उन्नीस सौ उनचास को। पूर्ण संविधान लागू कब हुआ था? तो 26 जनवरी 1950 को। भारतीय संविधान का पिता किसे कहते हैं? डॉक्टर भीमराव अंबेडकर को कहते हैं, ये आप सबको पता होगा। भारतीय संविधान को अर्धसंघीय संविधान किसने कहा था? तो वीरल ने कहा था। और मूल संविधान में अनुच्छेदों, अनुसूचियों और भागों की संख्या कितनी थी? तो याद रखेंगे तीन सौ पंचानवे अनुच्छेद, आठ जो है अनुसूचियाँ और बाईस भाग थे। लेकिन अब वर्तमान में आपकी बारह अनुसूचियाँ हो गई हैं। भाग जो बाईस है, पच्चीस भाग हैं, उसके कुछ सब पार्ट कर दिए गए हैं और तीन सौ पंचानवे की जगह लगभग चार सौ अनुच्छेद हैं। ठीक वर्तमान में अनुच्छेदों की संख्या देखिए है चार सौ चौवालीस से अधिक है। आप देखिए कोई फिक्स नहीं देता है पेपर में, आप अपने अकॉर्डिंग लगाइएगा कि क्या आ रहा है। अगर मूल संविधान में देगा तो तीन सौ पंचानवे ही सही रहेगा। वर्तमान में पूछे अगर 410 हो गया आ, कुछ 400 से 444 के करीब जो रहे या उससे अधिक तो वो ऑप्शन करेंगे आप। कंफ्यूजन वाले ऑप्शन आपको नहीं मिलेंगे, आप परेशान ना हो। अगला है वर्तमान में अनुसूचियाँ कितनी है तो बारह। आठवीं अनुसूची में भाषाओं की कुल संख्या कितनी है तो बाईस है। वर्तमान में भारत में कितने राज्य हैं? उनतीस। मूल संविधान में राज्यों का उल्लेख था चौदह। नेक्स्ट, संविधान में देश का नाम क्या है? तो भारत अथवा इंडिया। संविधान का सबसे बड़ा भाग क्या है? तो पांचवा भाग है। और भारत का मैग्ना कार्टा किसे कहते हैं? तो भाग तीन को। संघीय न्यायपालिका का उल्लेख किसमें है? तो भाग पाँच के अध्याय चार में है। नेक्स्ट देखते हैं। अगला हमारा है संविधान के पंद्रहवां तथा अठारहवां भाग का विषय क्या है? तो देखिए जो पंद्रहवां भाग है उसका विषय है निर्वाचन और अठारहवें भाग का आपात उपबंध है। प्रथम लिखित संविधान कहाँ का है? तो अमेरिका का है। सबसे बड़ा लिखित संविधान कहाँ का है? तो भारत का है, याद रखेंगे। नेक्स्ट, नए राज्यों का प्रवेश या स्थापना की शक्ति प्रदान की गई है अनुच्छेदों में। आपको पहले भी एक अनुच्छेद की जो सूची दी गई थी उसको फिर से पढ़ के जाइएगा, इंपॉर्टेंट है। नेक्स्ट, अनुच्छेद तीन के तहत नए राज्यों का निर्माण और वर्तमान राज्यों के क्षेत्र सीमाओं या नामों में परिवर्तन करने का अधिकार किसे है? तो संसद को है। भाषाई आधार पर गठित प्रथम राज्य कौन सा है? आंध्र प्रदेश है। गठन, इसका गठन कब हुआ था? तो उन्नीस सौ तिरपन में हुआ था। सातवां संवैधानिक संशोधन उन्नीस सौ छप्पन संबंधित है किससे? तो भाषाई आधार पर राज्यों के पुनर्गठन से संबंधित है। राज्य पुनर्गठन आयोग के अध्यक्ष कौन थे? तो फजल अली थे। असम राज्य का गठन कब हुआ था? तो उन्नीस सौ छप्पन में हुआ था। गोवा पूर्ण राज्य कब बना था? तो छप्पनवा संविधान संशोधन हुआ था उन्नीस सौ अठहत्तर द्वारा। सिक्किम को बाईसवां राज्य का दर्जा कब प्राप्त हुआ था? सिक्किम के लिए याद रखिएगा, इंपॉर्टेंट है, पूछा जाता है। छत्तीसवां संविधान संशोधन उन्नीस सौ पचहत्तर द्वारा। दिल्ली को राजधानी का पूर्ण दर्जा कब मिला? सिक्सटी नाइनवां संविधान संशोधन हुआ था उन्नीस सौ इक्यानवे में। नेक्स्ट है, संविधान की संप्रभुता निहित है तो किसमें निहित है? जनता में।
भारतीय संविधान में संघीय व्यवस्था मतलब प्रशासनिक ढांचा का मॉडल लिया गया है तो कनाडा से। भारतीय संघीय सॉरी, भारतीय संसदीय शासन प्रणाली एवं विधि निर्माण प्रक्रिया प्रभावित है तो ब्रिटेन से। भारतीय संविधान में वर्णित मौलिक अधिकार एवं मौलिक कर्तव्य कहाँ से लिए गए हैं? तो जो देखिए मौलिक अधिकार हैं हमारे संयुक्त राज्य अमेरिका से हैं, जबकि मौलिक कर्तव्य है रूस से लिया गया है। राज्य के नीति निर्देशक तत्व कहाँ से लिए गए हैं? आयरलैंड के संविधान से। राज्य के नीति निर्देशक सिद्धांत संविधान में वर्णित है भाग चार में अनुच्छेद छत्तीस से इक्यावन। संविधान में आपातकालीन उपबंध लिया गया है जर्मनी के संविधान से। संविधान में समवर्ती सूची का विषय लिया गया है ऑस्ट्रेलिया के संविधान से। संविधान संशोधन की प्रक्रिया किस देश से ली गई है या कहाँ से प्रभावित है? तो दक्षिण अफ्रीका से। संसद को संविधान में संशोधन करने की शक्ति प्रदान करता है अनुच्छेद 369 भाग 20 के तहत। और संविधान में प्रथम संशोधन कब हुआ था? उन्नीस सौ इक्यावन में हुआ था। वर्तमान में राज्य संघ और समवर्ती सूची में वर्णित विषयों की संख्या कितनी है? तो उधर देखिए राज्य सूची में इकसठ है, संघ सूची में सौ है, समवर्ती में बाईस है। आपको पता होना चाहिए कि जो आपके राज्य सूची है तो उसमें सिर्फ राज्य डिसीजन लेते हैं, उनके अंतर्गत आते हैं। संघ का मतलब है कि केंद्र सरकार का होता है, समवर्ती मतलब दोनों के लिए जो अनिवार्य है दोनों में होता है। एक विशिष्ट सूची भी बनाई गई है। फिलहाल आप इन तीनों को जानते रहिए कि कितने हैं। समवर्ती सूची के विषयों पर विधि निर्माण करने की शक्ति किसकी है? तो देखिए समवर्ती में केंद्र व राज्य दोनों हो गए। वन एवं पर्यावरण विषय पर कौन बनाता है? तो समवर्ती। देखिए राज्य और केंद्र दोनों का विषय है। कानून व्यवस्था राज्य सूची का व्यवस्था सूची का विषय है। शिक्षा समाज समाचार पत्र विषय जो है समवर्ती सूची का है। देखिए आप ऐसी चीज़ों को देखिएगा जहाँ पे फिर केंद्र की भी ज़रूरत है और राज्य की भी, तो वहाँ पर वो समवर्ती में चला जाएगा। और जहाँ पे सेंट्रल लेवल की बात होगी तो सेंट्रल का होगा और राज्यों की बात होगी जैसे कानून व्यवस्था। तो देखिए हर राज्य की अपनी कानून व्यवस्था है, इसलिए है क्योंकि वहाँ के जो लोकल हैं या वहाँ की जैसे पॉपुलेशन है कितनी है, किसको कितनी ज़रूरत है, वो वहाँ की कानून व्यवस्था ही बता सकती है। इसी वजह से ये राज्य सूची में है। रेल, डाक, रक्षा विषय ये सब संघ सूची का विषय है, ठीक है, ठीक है। और पंचायती राज विषय है तो राज्य सूची का है। ग्यारहवीं अनुसूची किससे संबंधित है? तो पंचायती राज से संबंधित है। देखिए यहाँ पे आपको जितने भी जीके के पार्ट्स दिए गए हैं या जो भी चीज़ें आपको प्रोवाइड की गई हैं, आप उन सबको अच्छे से पढ़ भी चुके होंगे और कल आपके एग्ज़ाम है तो आप इसको अच्छे से पढ़ के जाइए और आप प्रेशर में नहीं रहिए कि एग्ज़ाम बहुत टफ आएगा, ऐसा कुछ भी नहीं है, ठीक है। आपके रिलेवेंट सब्जेक्ट्स में से भी ऐसा कुछ भी आपको एग्ज़ाम में कोई सेक्टर डिवाइड नहीं मिलेगा कि पचास इसका है, पच्चीस इसका है, कुछ नहीं। एक सिंपल पेपर है, पूरा वन टू हंड्रेड पूरे क्वेश्चन वहाँ पे हैं आपको। आपको अटैम्प्ट करने होंगे पूरे, आप देख लेना। निगेटिव मार्किंग है तो निगेटिव मार्किंग को ध्यान में रखते हुए आप आंसर करेंगे। और आपकी जानकारी के लिए भी बता देती हूँ कि आप लोग के एडमिट कार्ड में दो पार्ट होंगे, जो ऑफिशियल वर्क के होंगे वो वहाँ कट मतलब आधे कट के वो लोग ले लेंगे, आपको एक ही वापस होगा। ना ही आपको बुकलेट मिलेगा, ना ही आपको ओ एम आर शीट का कोई कार्बन कॉपी भी मिलेगा, ठीक है। तो इतनी ही जानकारी थी इस वीडियो में। अब नेक्स्ट वीडियो में कल फिर मिलेंगे, तब तक के लिए टेक केयर, जय हिंद।